कि ही व्रिवान विल्कुम बैक टो दे चैनल सो आज मैं आप लोग के सांसे एर करने वाली हूं सर्दियों में फेस पैक ऐसा हो जिससे आपका फेस बिल्कुल भी ड्राइना हो और मॉस्टर रहे सो मैं यहां पे सबसे पहले अपना फेस को क्लींजिंग करूंगी सो मैं किसली किए में क्रीमी महता है इसलिए मैंने अच्छे से अच्छे से यहाँ नॉर्माली वह कर तो मैं वैसे कर रही हूं और इसको क्रब्राइब का करना है ताकि जितना भी आपकात्य ब्राइनेस कूआ जो विंटर में जो स्कीन थर थर निकलते न वो अच्छे से रिमूव होता है सो आफ्टर वाश मैं यहाँ पे अपना फेस पैक बना रही हूँ सबसे पहले आपको टू टेस्पून मलाई लेने है वन टेस्पून बेशन लेने है उसके बाद आपको हलका पिंच ओफ टर्मनिक लेने और अलोवेरा यह आपको चारो को अच्छे से मिक्स करके इसका ऐसा पेस्ट बनाना है पेस्ट बनाने के बाद आपको इसे पूरे फेस पे अच्छे से लगा लेना है आपका यह पैक लगाने से एक तो आपका फेस बिलकुल भी आपको ड्राइनेस फिल नहीं देगा जलन नहीं होगा फेस खींचेगा नहींak विंटर में जो गलोँ चला जाता है वो गलोँ देता है और आप इससे फेस पैक लगा कि ऐसा मतलब महसूस होता है कि एक होते हैं कि टाइम टाइम पे जब थोड़ा सा इवनिंग टाइम में फेस ड्राइने सहने लगता है तो वह चीज नहीं होता है सो आप यह फेस पैक को इसे विकली अप लगा सकते हो और इसको लगाने के बाद आपको इवन मौस्टिराइजर का कोई जवरत नहीं परेगा अब बहुत रिलाक्स फिल करोगे विकला सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है विंटर में आपको मौस्टिराजर लगाना वाश करना बहुत दिक्कत होता है मतलब प्रॉब्लम होता है विंटर में सो आप यह फेस पैक बेसक यूज़ करो और यूवल सी दर रिजल मेरा फेस पैक यहां पर लग चुका है अभी मैं इसे 30 मिनिट्स के लिए चोड़ूंगी सो आफ्टर 30 मिनिट्स यह इस तरह से ड्राइ हो गया है और आपको इसे अच्छी से स्क्रब्ड करके सिर्फ नॉर्मल वाटर जो अच्छा अगर हलका लुक वाम वाटर होता आप उ उसके बाद आप देख सकते हो कि इतना फेस साफ हो चुका है क्लीन हो गया है और एक तम ही ट्राइब मैं सुसनी हो रहा है मौश्य लगते है अच्छी में यह पैक लगाने के बादन मुझे तीन-चार दिन कोई मौश्य रजर्व अगर लगानी ही नहीं होते हैं लग इस फ फेस पैक को ट्राइ करो कैसे लगे कमेंड में जरूर बताना थैंक्स फर वाचिंटीन